Hi friends, this is MD Wasim, welcome to my channel Wasim Academy. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो कल का एग्ज़ाम होने वाला है टेट 2020-22, इसके कुछ इंपॉर्टेंट जनरल इंस्ट्रक्शंस को हम लोग देख लेते हैं कि सेंटर में आप लोग जाइएगा, कौन कौन सा सामान लेकर के जाइएगा, वहाँ पे जो इन्विजिलेटर्स होंगे, जो ऑब्जर्वर्स होंगे, उन लोग का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगा और आप लोग का इंस्ट्रक्शंस या आप लोग को क्या क्या हिदायत दी जा रही है। तो इस प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट देखें। किसी भी किस्म का डाउट या दिक्कत हो तो आप लोग comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू किया जाए। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है TET 2020-22 general instructions for the centre in charge, officer in charge and observers. Okay, जो सेंटर, जिस स्कूल में जो सेंटर दिया दिया हुआ है वहाँ पे जो सेंटर इंचार्ज है, जो ऑफिसर्स इंचार्ज है और जो वहाँ पे ऑब्जर्वर है, इन लोगों का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगा और हम लोग एज ए Candidates हैं, एग्ज़ाम एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो हम हम लोग को क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा। तो प्लीज़ आप लोग इसको अच्छी तरीके से देख ले, समझ ले और इसके मुताबिक आप लोग कल बहुत ही अच्छी तरीके से प्रिपरेशंस करके कल आप लोग घर से निकलिए। तो यहाँ पे कुछ टाइमिंग दिया हुआ है, entry of the candidate of the examinations hall will be begin साढ़े नौ बजे से नाइन थर्टी से आप लोग का एंट्री शुरू हो जाएगा। तो प्लीज़ आप लोग ऑन टाइम ही पहुँच जाइए। जिसका जहाँ भी जो सेंटर दिया हुआ आप लोग अच्छी तरीके से कम्युनिकेशंस, बस, कार, बाइक या ट्रेन, जिसको जो जैसे जाएंगे लोग, आप लोग अच्छी तरीके से उसको देख ले और स्कूल का एग्जैक्ट लोकेशंस भी आप लोग गूगल मैप से देख सकते हैं। तो आप लोग का जो एंट्री होगा नाइन थर्टी से शुरू हो जाएगा। Last entry candidate to examination hall up to the eleven, सबसे लास्ट में जो एंट्री होगा ग्यारह बजे तक। ये तो इंस्ट्रक्शंस दिया हुआ है। ऐसे तो एग्जाम शुरू होगा बारह बजे, तो इलेवन फिफ्टीन या साढ़े ग्यारह बजे तक तो एंट्री होना चाहिए, बट यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दिया हुआ है कि ग्यारह बजे तक लास्ट एंट्री करवाया जाएगा। इसके बाद no entry will be allowed at the centre venue later than eleven A M. ग्यारह के बाद से ग्यारह बजे के बाद से किसी भी किस्म का एंट्री अलाउ नहीं किया जाएगा। उसके बाद invigilators will check the physique admit cards and ID proofs. Okay, जो Candidates का जो आईडी जो होगा और जो एडमिट कार्ड उसको अच्छी तरीके से चेक कर लिया जाएगा साढ़े ग्यारह बजे तक। उसके बाद important announcement announcement made by the invigilator, जो इन्विजिलेटर्स होंगे वो एक स्पेशल अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट करेंगे साढ़े ग्यारह से लेके इलेवन फोर्टी फाइव के बीच में। उसके बाद आप लोग अपना सीट पे रूम नंबर को देख करके अच्छी तरीके से सीट पे बैठ जाइएगा। उसके बाद आप लोग क्वेश्चंस बुकलेट को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा ग्यारह पैंतालीस से। ओके, उसके बाद कैंडिडेट कैन फिल डिटेल्स, और इसी 15 मिनट्स के अंदर आप लोग अपना बुकलेट और ओएमआर जो रहेगा उसको अच्छी तरीके से एडमिट का जो नंबर है उसको अच्छी तरीके से देख करके फिलअप कीजिएगा। ओके, और इसका यानी कैसे फिलअप करना है आपको ओएमआर, इसका प्रोसेस क्या है, इसको हम लोग पहले वीडियो में देख चुके थे, तो प्लीज़ आप लोग देख सकते हैं। ओके, तो Candidates अपना पूरा अच्छे तरीके से डिटेल ओएमआर में आंसर शीट में भर सकते हैं। उसके बाद एग्जामिनेशन शुरू हो जाएगा एकदम बारह बजे से। ओके, उसके बाद used use questions booklet to be returned. Okay, ये आपको मतलब कि क्वेश्चंस जब जो बुकलेट है वो रिटर्नड हो जाएगा सेंटर इंचार्ज के लिए। उसको वार्मिंग बेल, यस, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि एग्जामिनेशंस कंक्लूड्स कर लिया जाएगा टू थर्टी में, ओके, और दो पच्चीस में आपको लोगों के लिए एक वार्निंग बेल लगेगा, ओके, और दो तीस में ढाई बजे आप लोगों को पेपर्स को कंक्लूड कर लिया जाएगा। और यहाँ पे कुछ और नेसेसरी कुछ गाइडलाइंस है जिसे मालूम है सब, सब आप लोगों को। ग्यारह तारीख को एग्ज़ाम है, संडे के दिन बारह बजे से लेकर ढाई बजे तक, ओके। टाइम है दो घंटा थर्टी मिनट्स। यहाँ पे कुछ स्मूथली पॉइंट्स है तो आप लोग इसको देख सकते हैं। और ये है कुछ रोल ऑफ इन्विजिलेटर, ये आप लोगों के लिए नहीं है, ये इन्विजिलेटर्स का ये सब रोल है, उनको क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जिसे बताया गया कि ट्वेंटी फाइव कैंडिडेट्स पे एक इन्विजिलेटर्स को तय किया गया है, ओके। तो ये सब उन लोगों का है और उन लोगों को नौ बजे आ जाना है। खैर ये उन लोगों का है इन्विजिलेटर्स, उन लोगों को जो काम है काम करेंगे लोग। और ये आप लोग का हो गया सीटिंग अरेंजमेंट, यानी कैसे बैठना है, ओके। तो इस तरह देख सकते हैं, मान लीजिए कोई कैंडिडेट ए है तो फिर इसके बाद बी उसके पीछे बैठेगा, फिर सी यहाँ पे और डी यहाँ, फिर ई यहाँ पर। तो इस तरह ये सीटिंग अरेंजमेंट्स है, बैठने का ये प्रोसेस है। और ये भी एक परफॉर्मा है, ओके, फॉर tet 2022 टाइमिंग के, ओके। तो इसको आप लोग देख सकते हैं। और ये आप लोग के लिए नहीं, ये सेंटर इंचार्ज उन लोगों के लिए है। तो ये था कुछ informations about the for tomorrow exam. I hope आप लोग का एग्ज़ाम बहुत ही अच्छी तरीक़ा से हो और आप लोग का प्रिपरेशन भी हो चुका है। तो आज की वीडियो बस इतना ही। Thank you for your best luck for your exam. आप लोग सभी पास करें, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends, thanks.